भुजिया खाना किसे नहीं पसंद, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो तेल की वजह से खा नहीं पाते हैं। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ बिना तेल की भुजिया। इसे हम बिना फ्राई किए बनाएँगे।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें एक बोल लेना है और उसमें हम डाल देंगे बेसन। अब देखिए यहाँ पे बेसन आपको उतना लेना है जितना आपको भुजिया बनाना है, सेव जितनी बनानी है उतना लेना है। मैं यहाँ पे ले रही हूँ दो कप बेसन। आप कोई सा भी बेसन ले सकते हैं, मोटा वाला, बारीक वाला, नॉर्मल बेसन लिया, जो डेली यूज़ में हम पैकेट वाला लेते हैं वही वाला बेसन मैंने दो कप ले लिया है। अब इसमें हम मसाले डालेंगे। अब देखिए मसाले भी आप अपने स्वाद अनुसार जो भी आपको पसंद हो, जो फ्लेवर देना चाहते हैं ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे सबसे सिंपल वाला हल्दी मिर्ची वाला ही बना रही हूँ, जो बेसिकली सभी के घर में इजीली मिल जाता है। हल्दी मिर्ची के साथ इसमें हम नमक डालेंगे, साथ में चाट मसाला डालेंगे। इससे स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा। चाट मसाला अगर आपके पास है तो ज़रूर डालिए, अगर नहीं है तो इसमें थोड़ा सा आप आमचूर पाउडर ज़रूर डालिएगा। अब इसमें हम डाल देंगे अजवाइन। अजवाइन को थोड़ा सा हम हाथों से मसल के डालेंगे। अजवाइन मैंने आधी छोटी चम्मच ली है, मिर्ची मैंने एक छोटी चम्मच भर के ली है और हल्दी आधी छोटी चम्मच ली है। नमक स्वाद अनुसार ऐड करेंगे। अब इन सारी सूखी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम जो सेव बना रहे, भुजिया बना रहे, इसमें थोड़ा सा हम मोयन देंगे। तो मोयन के लिए आप यहाँ पे दो तरह के तेल यूज़ कर सकते हैं और इसे हम डालेंगे जो रेगुलर जो हमारे चम्मच होते हैं खाना खाने वाले, उसी चम्मच से तेल डालेंगे। मैं यहाँ पर ले रही हूँ ऑलिव ऑयल, आप इसकी जगह सरसों तेल भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर ले लिया है तीन चम्मच ऑलिव ऑयल। और देखिए जो रेगुलर चम्मच होता है उसी चम्मच से लिया है, आपको इससे ज़्यादा नहीं डालना है। आप इसे एक चम्मच और कम कर सकते हैं, लेकिन इससे ज़्यादा मत कीजिएगा। तो यहाँ पर हाथों से हमें मिक्स कर लेना है पहले तेल और सूखे मसालों को और बेसन को अच्छी तरीके से मसल मसल के, और मिक्स करने के बाद इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा लगा के तैयार करेंगे। देखिए भुजिया बनाने का तरीका बहुत ही सिंपल है। बस आप जब बिना तेल के कोई चीज़ बनाते हैं तो छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो बहुत ही अच्छा बन के तैयार होगा। और पानी भी यहाँ पे मैं रेगुलर वाला ही ले रही हूँ, नॉर्मल वाटर है, नॉर्मल पानी ले रही हूँ। और थोड़ा-थोड़ा डालेंगे, एक बार में ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालेंगे। मैंने एक कप पानी लिया है और इसमें लगभग चार से पाँच चम्मच ही पानी डाला है अभी। और डालने के बाद आपको हाथों से ही मसल मसल के इसे मिक्स करना है, बिल्कुल भी आपको मतलब चम्मच से मिक्स नहीं करना है, यहाँ पर हाथ ही यूज़ कीजिएगा, तभी आपको अंदाज़ा पता चलेगा कि जो बेसन है उसमें कितना पानी जाएगा। नॉर्मल जो गेहूँ का आटा होता है उसमें हम पानी डाल देते हैं, एडजस्ट कर लेते हैं, वो हाथों में इस तरीके से चिपकता नहीं है। लेकिन बेसन का जब आटा लगाते हैं तो आपको बहुत कम पानी ऐड करना होता है।
और देखिए मैंने आटा लगा के तैयार कर लिया है और इसमें से कितना पानी बचा है वो मैं आपको दिखा दूँगी। पहले मैं एक बार हाथ को क्लीन कर लूँ, इस तरीके से चम्मच ले लेंगे या फिर कोई नाइफ़ ले लीजिए और उसके जो किनारे से हम इस तरीके से जितना एक्स्ट्रा बेसन लगा वो हम निकाल लेंगे। फर्स्ट आपको इस तरीके से जब आटा गुन जाए उसके बाद हाथ को क्लीन करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये हाथ में चिपकेंगे। एक बार साफ़ कर लेंगे तो हाथ में चिपकेगा नहीं। अब देखिए जो आटा हमारा तैयार हो गया है और जो इसे थोड़ा सा मसल मसल के चिकना कर लेंगे ताकि ये स्मूथ हो जाए और इसे 10 मिनट के लिए ढक के रख देंगे। और जो मैंने पानी लिया था उसमें से लगभग आधा कप के करीब पानी बच गया है, बहुत ही कम पानी में आटा लगा के तैयार किया गया है। अब यहाँ पर सेव बनाएंगे, जो भुजिया बनाएंगे उसके लिए मैंने सांचा ले लिया है। इस तरीके का सांचा ईजिली आपको ऑनलाइन बाज़ार में भी मिल जाएंगे। तो इसमें थोड़ा सा हम तेल लगा के चिकना कर लेंगे। ब्रश से मैं लगा रही हूँ, आप चाहें तो कोई भी पेपर, टिश्यू पेपर ले लीजिए, उसमें हल्का सा तेल लगा लीजिए और इसे चिकना कर लीजिए। तो यहाँ पर जब तेल लगा लेंगे उसके बाद जो हमने बेसन का डो बनाया था इसके अंदर हम डाल देंगे और इस तरीके से हमें बंद कर देना है। तो चलिए पहला स्टेप हमने कंप्लीट कर लिया। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है और अब हम इसे बेक करेंगे। तो बेक करने से पहले हमें दो तीन बातों का ध्यान रखना है। सबसे पहले हमें ट्रे रेडी करना है, जो प्लेट है, और मैं इसे अवन में बनाने वाली हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो अवन की प्लेट होती है, ट्रे होती है, वो रेडी कर लिया है और इसके ऊपर एक बटर पेपर डाल दिया है। बटर पेपर में तेल लगाने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी मैं तेल थोड़ा सा लगा रही हूँ ताकि जब ये भुजिया बन के सेव बने तो ईजिली निकल जाए, कोई चिपकने का चांस ना हो। और देखिए डालने का तरीका आपको मैं बहुत सिंपल तरीके से बताऊंगी। जब आप इस तरीके से गिराएंगे तो आपको क्या करना है, सांचा को ऊपर रखना है और इस तरीके से जैसे लटक रहा है ना, इस तरीके से आपको लटकाना है। फिर उसके बाद इस तरीके से नीचे की तरफ आपको छोड़ देना है। फिर नाइफ़ ले लीजिए या फिर चाकू ले लीजिए, इस तरीके से हमें कट कर लेना है। इस तरीके से ऊपर से गिराएंगे तो ये आपस में चिपकेंगे नहीं और जो हमारा भुजिया है बनने के बाद अच्छे से आपस में चिपकेगा नहीं, अलग-अलग बन के निकलेगा। तो आप थोड़ा ऊंचाई से ही डालिएगा इस तरीके से, जिस तरीके से मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ, बस इसी स्टेप को आपको फॉलो करना है अगर आप बेकिंग करते हैं, बेक करके भुजिया बनाते हैं। जब हम भुजिया तेल में फ्राई करते हैं तो जब तेल में छोड़ते हैं तो वो चिपकने का चांस नहीं होता है, बट यहाँ पे थोड़ा सा चिपकने का चांस रहेगा। और इस तरीके से जितनी आपके ट्रे में जगह हो तो लंबे लंबे डालते जाएंगे। अब देखिए अगर आप नीचे से डालते हैं तो मैं बताती हूँ क्या होगा। देखिए इस तरीके से मैंने एक बार इस तरीके से भी डाल के देखा था, मैंने सोचा कि इस तरीके से मैं डालती हूँ तो गोल गोल करके जलेबी के जैसा, बट क्या हुआ ये आपस में चिपक गए। तो इस बात का ध्यान रखिएगा, आपको ऊपर से ही गिराना है, ज़्यादा नीचे से गिराएंगे तो इस तरीके से आपस में चिपक जाएंगे। तो जब आप बेक करते हैं तो ये छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखिएगा। देखिए सारे टिप्स एंड ट्रिक के बना थ्रू बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। और ये मैं फ़र्स्ट टाइम ही बनाई थी, बहुत ही अच्छा बन के तैयार हुआ था। जिन्हें तेल नहीं खाना है और डॉक्टर ने मना किया है या फिर उन्हें किसी वजह से ऑयली फूड नहीं खाना है तो वहाँ पर ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। अभी दिवाली है, तो सभी के घर में कुछ ना कुछ ऐसे बनते ही हैं। तो तेल ना डालना चाहते, नहीं बनाना चाहते तो ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा। और प्लीज़ आप लोग वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक ज़रूर किया कीजिए। तो चलिए इसे मैंने बना लिया है, अब इसे हम बेक करेंगे। बेक करने के लिए आपको क्या करना है, अवन को पहले प्री हीट कर लेना, मतलब गर्म कर लेना है पहले से। और उसके बाद मैंने टेम्परेचर ढाई टू फिफ्टी रखा है, जो मेरा लास्ट है। और यहाँ पे मैंने रॉड नीचे वाला ऑन किया है और मिनट मैंने फोर्टी मिनट का सेट किया हुआ है। तो जब ये पंद्रह मिनट हो जाएगा उसके बाद मैं इसे एक बार चेक करूँगी। और देखिए सबके घर का अवन ओ टी जी अलग अलग होता है, तो टेम्परेचर जैसा है लिखा हुआ है, जिस हिसाब से आप सेट करते हैं वहाँ पर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और यहाँ पे एक बार ये नीचे से पक गया है, अब इसे हम पलट के दूसरी तरफ से भी पकने के लिए छोड़ देंगे। तो बस इसे सिंपली इस तरीके से, अभी गर्म था तो हाथ नहीं डाल सकते, तो यहाँ पर आप चिमटा या फिर पलटा यूज़ कीजिएगा और इसे पलट देंगे और इसे वापस हम उसी टेम्परेचर पे सेट करके छोड़ देंगे। टोटल मैंने 40 मिनट्स ही इसे बेक किया था, आप उस बात का ध्यान रखिएगा। और देखिए अच्छी तरीके से दोनों तरफ से क्रिस्प हो गया है। जब ये बन जाए तो आप बीच-बीच में एक बार चेक करते रहें कि ये ऊपर से जल ना जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप नहीं देखेंगे तो ये जलने का चांस है। तो बीच-बीच में आप एक बार इसे देखते रहिए, अगर थोड़ा सा भी लगे तो टेम्परेचर थोड़ा सा कम कर दीजिए। और इसे टोटल आपको 45 मिनट तक बेक करना है। और बेक होने के बाद तुरंत हाथ मत लगाइएगा, जब ये अच्छी तरीके से ठंडा हो जाए उसके बाद ही हाथ लगाइएगा। जब आप बेक होने के बाद हाथ लगाएंगे तो ये थोड़ा सॉफ्ट रहेगा, जैसे ये ठंडा होगा वापस ये भुजिया के जैसा हो जाएगा। फिर उसके बाद हम इसे तरीके से तोड़ लेंगे और ये टाइट डब्बे में बंद करके रखिए। रेसिपी ट्राई करिए, आवाज़ सुन के तो आपको पता लग ही गया होगा। पसंद आता है तो शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको कैसी लगी। Bye bye.